नमस्कार व्योर्ज मैं हूँ अमीज डेवकन और गुजरात से अब हमारी मेगा कवरेज देख रहे हैं क्योंकि अब वोटिंग को चंद घंटे बचे हैं और वोटिंग से ठीक पहले मेरे साथ मौझूद है गुजरात के ग्रे मंत्री हर्शांगवी हर्शांगवी को एक मैं परिचे दे देता हूँ हम ग्राउंड जूरों पर मौझूद हैं गुजरात के आमदबाद में और मेरे साथ वो शक्स हैं जिन्होंने एक हीरा वेपारी के घर जनम लिया 15 साल की उमर में जब बच्चे स्कूल होते हैं तो इन्होंने राजनीती में कदम रख लिया था और 27 साल की उमर में ये विधायक बन गए थे और गुजरात में सबसे कम उमर के विधायक बनने का इन्होंने रिकॉर्ड भी बनाया और आज गुजरात के ग्रेह मंत्री हैं, हर्ष सांगविया आपका अभिरंदन है, यहाँ पर थोड़ी जो पब्लिक मौजूद है, वो जोर्दा ताली से सागत कर रही है, बीजेपी दावा कर रही है, पहला राउंड हो गया है, अगले राउंड को अप कुछ घंटे बचे ह बीजेपी दावा कर रही है कि बीजेपी इसमारी जीत के सारे रिकॉर्ड तोर देगी, लेकिन कॉंग्रेस का फॉर्मूला जबरदस्त है, और वो कहती है कि OBC समाच से CM होगा, जबकि तीन उपमुख्यमंत्री होंगे, पहला दलित समाच से, दूसरा आदिवासी से, और त की सरा अलप सेंग्ठक समाच से, देखे यह चुनाव, जी, गुजरात की हित का चुनाव है, यह चुनाव संबंदों का चुनाव है, 27 साल से चल रहा यह संबंद और तेजी से आगे निकलने वाला चुनाव है, भारतिय जनता पाटी और गुजरात की जनता का, जो संबंद है, उसको आगे ले जाने वाला यह चुनाव है, यह चुनाव गुजरात की जनता लड़ रही है, एक तरफ भारत तोडने वाली सक्तियां, गुजरात तोडने की प्रहास जो कर रहा है, जी, वो सक्तियों को प्रास्त करने वाला यह चुनाव है, और यह चुनाव म गुजरात की जनता जी गुजरात के हर एक कोने से भारतिय जनता पाटी का कमल खिलाने के लिए तैयार है और मैं देख पा रहा हूं लोग की आँखों में एक सपना है कि 27 साल के ये संबंद को बरकरार रखे गुजरात के विकास की गती को और तेजी से आगे बढ़ाना है आपका तो सपना है कि आप दुबारा सरकार बनाए और आप प्रयास भी कर रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ सपना है कि ये सपना लोगों की आखों में है गुजरात की जनता की आखों में है ये सपना 27 साल से है वो सपना दिन में देखते हैं हम सपने नहीं लोगों के बीच में रहके काम करते हैं यह बहुत ही बड़ा फर्क है अर्विंद केजरिवाल भी इस बार सपना देखना है उनको लग रहा है कि आप जिस इलाके से आते हैं सूरत से कि इस बार वहां पर जल्वा बिखेर देंगे मतलब बहुत अच्छी जीत हो रहे होगी उनकी वह ऐसा बोल रहे देखे अर्विंद केजरिवाल जी को कही चुनाओ में इसी प्रकार के पत्र इसी प्रकार के लेटर लिखते हुए भी देखा होगा बड़े-बड़े वादे करते हुए देखा होगा के पंजाब में ठीक इसी तरह से उन्होंने जो वादे किये थे वो पंजाब जिस पंजाब में से सबसे ज़्यादा युवा ये देश की सरदों की सुरक्षा करते हैं और वो सरदों पे सुरक्षा करने वाले मेरे देश के जवानों की माता पे जिस प्रकार से उन्होंने दमन चलाया है जिस प्रकार से लाटी चार्ज किया पंजाब के मुख्यमंतरी आज पंजाब में जवाब नहीं दे पा रहे इसके लिए ही उत तो आपके मेहमान बने हुए हम तो मेहमान गती करने वाले लोग है जी आपने भी गुजरात की मेहमान गती देखी होगी कई सालों से आप देखते हो हमारे घरों में आप आओगे कई पे भी मध्यम वर्क के गुजरात के कोई भी परिवार में जाए होगे जी अगर उनके परिवार में दो रोटी बनी यूख वह काических भार्ती कıs पार्टी को आने वाले भविश्य में बहुतरा हो सकता है आम घृवित्र का सब्ध का जी का एक और भी ड्रक रेकॉड है जी मेरी आपसे बिंती है वो ट्रेक रेकोर्ड भी अच्छी तरह से देखना चाहिए उनका ट्रेक रेकोर्ड अन्ना हजारे जी से अच्छा कोई नहीं कह सकता ये देश में एक बुजुर्ग व्यक्ति को कई दिन भुके रखा और ये बुजुर्ग व्यक्ति को भुका रखक अपनी राजनेतिक मनसा जो सपने थे वो पूरे करने वाले व्यक्ति का नाम है अर्विंद केजरिवाल अर्विंद केजरिवाल को अब जनता जान चुकी है दूसरी तरफ कहा जाता है कि आप लोग पोलराइज करने की कोशिश करते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट के थू और भी कई सारी बाते आई आप दो हजार दोपे की बात आ गई गोद्रा की बात आ गई यह पलटवार होता है दूसरी तरफ से गुजरात के चुनाव में राजिस्थान के मुख्यमंतरी अशोग गेलोट जी जी कुछ दिन पहले वो गुजरात आये थे उनकी सालों से जिस की एक बेटी रडड़ा का खून होता है और स्रड़ा का खून कोई सामान्य खून नहीं है यह पेथिस टूकड़े किये गए गए है चुन को वो दुर गटाना मानते है transparent होग को दूरकतना इसलिए मैंनते हैं यूकर कहीना जुनाव में माइनोरिटीश के वोट किस प्रकार से लिए जाए उसके लिए उन्होंने एक बहुती बड़ा प्रयास किया उन्होंने यह नहीं देखा कि स्रद्धा जैसी कई बेटी न्याई की मांग के साथ वाहर नि कले हैं स्रद्धा मडर कांड के आरोपियों को वोट को बचाने की कोशिस करते हैं स्रद्धा ऐतियारा है वो और अफ्टाप अगर उन को लगा राए क्जाने वोट मिल जाएंगे तो वो राजस्तान के कोई भी चौराय में उसका पुटला लगा ले हमें कोई तकलिफ नहीं है लेकिन एक मैं सवाल पूछता हूँ आपसे अगर आप गोधरा की बात करते हैं 2002 की बात करते हैं देश के ग्रे मंतरी कहते हैं कि देखे हमने कैसे सबग सिखाया और उसके बाद से अभी तक दंगे नहीं हुए है तो इसको polarization effect बाया जाता है OVC कहते हैं कि बताइए ये तो खोलियाम बोल रहे है OVC का certificate हमें चाहिए भी नहीं OVC हमें certificate देगा देश भी तो मानते हैं Congress तो कह रही है कि आप खोलियाम polarize कर रहे हैं के अंदर आकर पूरी तरह से देखिए हमारे संसकारों में लिखा है कि हमें इत्यास का हरेक इत्यास की सब चीजह हमें पताओं नहीं जी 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 तो इत्यास में किस प्रकार का दमन Congress के राज में गुजरात के लोगों पे होता था वो आज के युवाओं को पता होना जरूरी है गुदरा की एक एक बाते जो कहिए वो मात्रों और मात्रे युवाओं को Congress का सही रंग क्या है वो बताने की कोसिस है उसमें सामप्रदाइक कोई बात नहीं है उसको गलत तरीके से लिए अब UCC को भी सामप्रदाइक रंग से देखा जाता है जो कि उन आप से एन पहले आप लोगों ने किया युनिफर्म से बिल कोड ये राज्य के सभी धर्म के नागरिकों को एक समान कानून का लाभ मिले उसमें Congress के पेट में क्यों दर्द हो रहा है अर्विंद केजरिवाल जी को इसका क्यों विरोध होना चाहिए बाई सबी नागरिकों को एक समान कानून का लाफ मिले उसमें से सबको आगे बढ़ना चाहिए कॉंग्रेस और आम अद्मी पार्टी वह पूछ रहे हैं कोई और विपक्षकी नेता पूछ रहे हैं कि कौन है अगर कोई स्लिपर सेल एक्टिव करने की प्रोसेश हो उससे पहले पकड़ने के लिए अगर कोई सेल बनाया जाए उससे ओवे सीजी को क्यों तकलिफ है राहुल गांदी इस चुनाव में प्रचार करने के लिए कम आए इसकी खुशी है आपको या दुख है इसका देखिए अगर आप किसी कॉंग्रेस के कारेकरताओं को पूछोगे तो वो जरूर से ये खुशी जारी कर पाएंगे लेकिन हो सकता है कि एकी परिवार से चलने वाली ये पार्टी के सहजादे के लिए कॉंग्रेस के कारेकरता भी जायर में नहीं बोल पाएंगे लेकिन मुझे कई कारकरता जब एरपोर्ट पे मिले हैं, मैंने उनका पूछा कि भाई कल तो आपके नेता आ रहे हैं, बुले यही टेंशन में हम लोग अभी बैठे हैं। लेकिन मलिका अरजुन खड़की के एक बयान के उपर प्रधान मंतरी ने भी बोला कि अब रमायन से रामण को लिया हैं, उन्होंने जिस तरह से टिप पनी करी, मदूसी दन मिस्टरी ने जिस तरह से प्रधान मंतरी की आखाट पर टिप पनी करी, क्या आपको लगता है कि प्रियान ये लोग दे रहे हैं जिस प्रकार से कई ना कई हमारे नागरिकों की भावनाओं को थोस पहुचा रहे हैं यह सही में बहुत ही दुखत बात है एक जिर पोल भी आने वाला है आपका बहुत बहुत शुक्रिया यह ते हर शांग्वी जिनुन ने बेबाक बात करी हर सवाल का जवाब दिया बहुत बहुत शुक्रिया हर शांग्वी आपका